बाकी का कंटिन्यू करते हैं अपन। तो यहाँ अगर ध्यान से देखो जो डार्क है ज़्यादातर यहीं तक है, यहाँ जाते जाते अब थोड़ी कम होती जा रही है, ऐसे रेयरली आ रही है। यहाँ तक डार्क है, फिर ऊपर आते आते हल्की होती जा रही है। इस साइड तो तब भी डार्क है। तो अपन पहले इस साइड का करते हैं, ठीक है। तो इधर का देखो मेनली कैसा है अपना, ये नीचे की तरफ आ रही है ऐसे ऐसे, ठीक है। ये नीचे की तरफ तो डार्क रह गई, यहाँ से आ रहा है मेनली इस तरीके से है अपना जॉइंट। ये ऊपर गया है ऐसे। मैं अब कैसे बोल रहा हूँ देखो, रेंडमली जा रहे हैं, वेव फॉर्म में जा रहे हैं, एकदम सिंगल ऐसे सी शेप सी शेप नहीं बना रहा मैं, थोड़े ऐसे ऐसे ले जाओ एक कर्व में, ठीक है। यहाँ यहाँ हल्के हल्के आएंगे अब, ऐसा नहीं कि भर दो यहाँ पे, हल्के हल्के आएंगे अब। और ऐसा नहीं कि इनके ऊपर एक लाइन आएगी, इनके बीच से भी बड़े बड़े आ सकते हैं थोड़े ऐसे निकलते हुए। ये मेनली अपने यहाँ ज्वाइन हो गए, ठीक है। अब आता है ये वाला पोर्शन। तो यहाँ वाले पोर्शन को करने से पहले एक काम करो, जिन्होंने नहीं किया उनने ऐसे brush चला लो इस पर, ताकि ये जो है ये ब्लेंड हो जाए, ऐसे एक स्पेसिफिक एरिया ना दिखे अपन को। ये देख सकते हो इसकी डायरेक्शन क्या है, ऐसे थोड़े नीचे की तरफ है ये। तो अपन भी वही करेंगे, अपन भी इसी तरीके से कर्व करते जाएंगे। देखो कर्व कर रहा हूँ मैं नीचे से ऊपर की तरफ, ताकि ये जो जॉ लाइन है वो ऐसी कर्व्स में ही दिखे अपन को, ठीक है। तो ये अपना बना। अब मेनली क्या करना, पहले यहाँ से जो आ रहे हैं वो एक लेयर जो अपन नॉर्मली बनाते हैं, हल्की हल्की कर्व। अब यहाँ पे देखो एक डायरेक्शन में है, यहाँ नहीं थे, ठीक है, यहाँ पे हैं। तो यहाँ पे अपन कर सकते हैं कि अपन एक डायरेक्शन में ले गए कर्व, लेकिन ऐसा नहीं कि सारे ले जाए, एक आध दो एक आध दो बीच में थोड़े रैंडम से भी ले जाना। मोस्टली तो मैं ऐसे कर्व ऊपर की तरफ ही आएंगे, ठीक है। ये एरिया बचता है, तो ये वाला देखो यहाँ पे, ये पूरा नहीं भरना है अपन को, यहाँ से हल्का हल्का ज्वाइन हो रहा है, तो ये हल्का हल्का अपन को भी ज्वाइन करना है ऐसे हल्के हल्के बालों से, ऐसे बहुत ज़्यादा भरना नहीं है। ये ऊपर वाले एरिया में आ गए अपन, तो यहाँ पे हल्के हल्के रहेंगे बाल। अब अब अपने मन से कुछ भी शेप में नहीं कि यहाँ छोटे छोटे ले जा रही है, जो शेप था ये फॉलो करना है अपन को, कि यहाँ तक ऊपर तक आ रहे और फिर यहाँ ये धीरे धीरे कम होते गए बाल, ठीक है। तो इस तरीके से राइट साइड वाली बियर्ड हो जाती है। लेफ्ट साइड वाला सिंपल है, राइट साइड वाला अपन ने इतने भर के किया, लेफ्ट साइड वाले में उतना ज़्यादा नहीं आएगा, ठीक है। लेफ्ट साइड वाले में यहाँ पे इतना है, ठीक है, यहाँ से फिर हल्का हल्का ही है। तो यहाँ पे देखो जैसे अपन इसमें एक डायरेक्शन में था, इसमें भी नीचे नीचे की तरफ थोड़े एक डायरेक्शन में आ गए। अब यहाँ पे ले गए तो हल्के हल्के ऊपर आएंगे बस ऐसे, तो ऐसे भर भर के नहीं करना है, थोड़े गैप के साथ आ सकते हैं, क्योंकि अपन को अभी एक और लेयर देंगे लास्ट में। यहाँ पे ऊपर से लाओ, ठीक है, ऐसे कर्व करते करते, तो तुम्हें बॉर्डर भी बन जाएगी एक। बहुत ज़्यादा मत करना कि एकदम सी शेप बनाने लग गए, आराम आराम से फ्री हैंड लाते जाओ, फ्लो में आना चाहिए, मेन चीज़ वो है। अभी ऊपर ऊपर जाएंगे ऐसे, शेप वही रहेगा, यहाँ पे ज़्यादा है, यहाँ पे पतले होते जाएंगे, कम होते जाएंगे, यहाँ पे ऊपर आते आते बड़े होंगे। तो यहाँ पे एक तो लेयर जो अपन की नॉर्मली जाती है ऐसी, वो गई। अब वो यहाँ पे देखो, यहाँ टच होने लगी, यहाँ जाते आते कम हो जाएगी, ठीक है। तो यहाँ क्या था, यहाँ पे ज़्यादा थे, ऊपर ऊपर हल्के हल्के आने हैं, तो यहाँ हल्के हल्के ऊपर ऊपर आएंगे, ठीक है। तो ये अपनी बियर्ड की बेस लेयर हो जाती है पूरी। तो इतना करो। अब अपन को सेकेंड लेयर टू बी से देनी, तो अपन ने पूरा बेसिकली पूरा भर चुके हैं। अपन टू बी से करेंगे और हल्का हल्का जो डार्क दिख रहा है वो फोर बी से लाइटली करेंगे। तो टू बी कहाँ आता है, ये आइज़ के नीचे, लेकिन आइज़ में ऐसा नहीं कि पूरा भर दिया। ये देखो अगर आइज़ में ध्यान से, तो बीच में हल्का हल्का छूटा हुआ है, ये गैप छूटा हुआ है यहाँ यहाँ, तो ये भी अपन को छोड़ना है यहाँ पे। फिर यहाँ पे हल्का हल्का शेड होगा टू बी का, फिर ये फोर बी है जितना डार्क दिख रहा है। तो पहले आइज़ वाले पोर्शन पे आते हैं, तो वही स्मूथली करना है अपन को। तो मुझे देख लो, ऊपर वाला सेक्शन तो पूरा अपना टू बी से ऐसे कवर हो रहा है। अब आते हैं नीचे वाले, तो नीचे वाले पोर्शन में क्या होगा, जो मेनली तुमने कर्व्स बनाए हैं उससे थोड़ा आगे बढ़ेगा। जो अपना ये कर्व है, ये कर्व है, इससे थोड़ा थोड़ा आगे बढ़ेगा, बस पूरा नहीं भरना, ठीक है। तो मान लो ये रहा अपना कर्व, तो इससे थोड़ा थोड़ा आगे बढ़ा, ये रहा अपना कर्व, थोड़ा थोड़ा आगे बढ़ा। अब एंड पीछे की तरफ आए तो पीछे यहाँ देख सकते हो, यहाँ ऐसे ज्वाइन हो रहा है नीचे की तरफ शेड होते होते। ये वाला कर्व है, हल्का हल्का शेड होते हुए ऊपर की तरफ गया। फिर इसके बीच में भी एक कर्व है। अब ये तुम गलती करोगे बहुत मोटा मोटा कर बना दोगे, जबकि एक पतले पतली शेडिंग है ये बहुत, ठीक है। इस तरीके से ये अपन ने आईज के आसपास किया। सेम चीज़ अपन राइट I पे करेंगे। देखो बहुत डार्क मत करना, पता चला ये लाइट ये डार्क कर दिया तुमने, आगे टू बी ही बहुत ज़्यादा डार्क कर दी तो फिर फोर बी का सेंस नहीं बनेगा अपना। यहाँ पे पीछे की तरफ से शेड करना चालू किया, इतने में ही छोड़ दिया। ये आगे से स्टार्ट किया और छोड़ दिया, बीच में हल्का सा गैप दिख रहा है ना अपन को। फिर ये वाला कर्व आया, फिर यहाँ से एक कर्व आया ऐसे धीरे धीरे, ये वाला कर्व रहा। देखो स्मूथली करना, जल्दी करने की कोई ज़रूरत नहीं है, अपनी स्पीड से करो। यहाँ पे एक कर्व है, ठीक है। तो इस तरीके से आई जो है टू बी से शेड हो जाती है, तो इतना करो। तो टू बी से अब अपन क्या करना है, आईब्रो के बीच वाला पोर्शन देखो, ये भी डार्क है लेकिन उतना डार्क नहीं है, तो टू बी को हल्का हल्का ऐसे वर्टिकली करते हुए आएंगे, ठीक है। थोड़ा सा ही नीचे आएगा फिर ऊपर। अब एकदम ऐसे नहीं छोड़ देंगे अपन, अपन हल्का हल्का, मैं क्या बोलता हूँ ब्लेंडिंग में आसानी रहे इसलिए हल्का हल्का थोड़ा ऊपर ऊपर भी शेड करेंगे लाइटली, ताकि वो ब्लेंड हो जाए आसानी से। ये हुआ। अब आते हैं नोज़ पे। तो नोज़ पे देखो बीच में थोड़ा हाईलाइटेड है, यहाँ थोड़ा हाईलाइट, मतलब वही अपन को बॉर्डर बॉर्डर पे करना है। तो नोज़ की अगर अपन इस पे आते हैं, कहते हैं नोज नॉस्ट्रल पे, तो अपन को करना क्या है, सर्कुलर शेडिंग मेथड से बहुत लाइटली लाइटली ऐसे अगर डार्क कर दोगे तो फिर ब्लेंडिंग में प्रॉब्लम होगी। बॉर्डर बॉर्डर पे ऐसे सर्कल्स चला चला के किया अपन ने ये, ठीक है। फिर यहाँ पे आए, हल्का हल्का बेस पे किया अपन ने, हल्का हल्का बेस पे करो, ठीक है। ऐसे कर्व करते करते यहाँ गए और हल्के धीरे से यहाँ छोड़ दो ऐसे, ये अभी अपन शेड करेंगे। फिर आओ इस साइड राइट नॉस्ट्रल पे, धीरे धीरे अपन ने ये, ठीक है। अब जैसा कि इसमें देख सकते हो इसमें यहाँ तक है, ये तो असल में फोर भी है, ठीक है। तो यहाँ पे अपन इस डायरेक्शन में करते हैं, थोड़ा थोड़ा बाहर की तरफ करो ऐसे शेड, हल्का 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 सा, बहुत ज़्यादा नहीं करना, हल्का हल्का किया ये अपन ने। अब यही वर्टिकली आया अपन यहाँ पे शेड करते करते और बस ऐसे छोड़ दिया। सेम चीज़ यहाँ करेंगे, थोड़ा ये बाहर की तरफ, फिर ऐसे ये वर्टिकली करते हुए आए और ये अपन ने छोड़ दिया, ठीक है। यहाँ देखो, यहाँ मूछों के पास थोड़ा डार्क है, यहाँ हल्का हल्का यहाँ लाइट है। तो अब एक चीज़ ध्यान रखना, यहाँ डार्क है कि थोड़ा नोज़ के नीचे से सर्कुलर शेडिंग करो तो ये डार्क है। अपन को हाईलाइट्स देना भी ज़रूरी होता है।
सर।
एक चीज़ ध्यान रखना, ये बहुत ज़रूरी होता है कि हाईलाइट्स और डेप्थ कहाँ दे रहे हो। ऐसे चीक्स वाले पोर्शन में ये उठा हुआ लगना चाहिए, तो यहाँ थोड़ी थोड़ी ऐसे डेप्थ रहेगी और यहाँ ये उठा हुआ दिखना चाहिए, तो उसके नीचे थोड़ा सा हाईलाइट रहेगा ये पोर्शन। सेम चीज़ मैं यहाँ कर रहा हूँ, ये थोड़ी ऊपर जब आ रही है, ये हल्का हल्का, ये बहुत ज़्यादा ऐसे अपन ने यहाँ छोड़ा था ना हाईलाइट, तो यहाँ पे हल्का हल्का डार्क टू लाइट आएगा, ठीक है। फिर थोड़ा बहुत यहाँ पे शेड रहेगा ऐसे ऐसे, बहुत ऐसे डार्क नहीं करना है अपन को, ओके। थोड़ा यहाँ नोज़ के नीचे नीचे रहेगा, बहुत लाइटली करना और स्मूथली करना।
ठीक है। फिर ये लिप्स के नीचे वाला पोर्शन आता है, तो हल्का लिप्स के नीचे वाले पोर्शन तो ये पूरा ही भर दो ऐसे टू बी से, बहुत ज़्यादा इसमें कुछ अपन को शेडिंग नहीं करनी क्योंकि रेफरेंस में देख सकते हो, रेफरेंस में ज़्यादा कोई ऐसी हाईलाइट है नहीं, हल्के हल्के यहाँ पे है तो हल्का हल्का यहाँ छोड़ सकते हो, ठीक है। हल्का हल्का हाईलाइट करके यहाँ छोड़ सकते हो, थोड़ा एरिया शेड करके। तो इस तरीके से अपनी ये नोज़ वाला पोर्शन भी हो जाता है, आईज नोज़। इतना कर लो, फिर अपन बाकी बात करते हैं। चीक्स में देखना, ये अपन को पता है ऑब्वियसली ये फोर बी है, तो यहाँ पे हल्का dark to light to two B आ रहा होगा तो वही होगा। ये हिस्सा टू बी शेड होगा, ऐसा नहीं कि फोर बी है तो फोर बी करेंगे। ये यहाँ तक इधर तक कर लो फोर बी, मतलब टू बी शेड। ईयर्स भी कर लिया अपन ने, ईयर्स लाइटली कर लो टू बी शेड, ठीक है। ये कर लिया अपन ने शेड, यहाँ यहाँ कर लिया शेड। अब बहुत ज़्यादा अंदर नहीं लाना अपन को, जैसे मान लो ये अपना कर्व ये था, ठीक है, इसे भी डार्क मत करो, इसे हल्का हल्का अंदर लाओ बस, ठीक है, हल्का हल्का अंदर लाएंगे बस, इससे ज़्यादा नहीं करना अपन को कुछ। ये है बस हल्का सा अंदर लाया मैं। सेम चीज़ यहाँ होगी अपनी, जैसे ये वाला पोर्शन है, ये मैं पूरा शेड करूँगा, ठीक है, ये कर दिया। अब यहाँ पे हल्का हल्का अंदर आऊँगा मैं, जैसे ये वाला पोर्शन नीचे से तो ऊपर आऊँगा दाढ़ी वाले पोर्शन से, तो यहाँ से ऐसे आ रहा हूँ मैं। अब मैं वर्टिकली नहीं कर रहा, मैं ओवल्स बना रहा हूँ, ये एक बात ध्यान रखना, ये ओवल्स बना रहा हूँ। तो इस तरीके से धीरे धीरे अंदर आया मैं। थोड़ा ये वाला बचता है तो हल्के हल्के ओवल्स बनाते हुए यहाँ तक आया, फिर यहाँ से आया और फिर यहाँ से थोड़ा अंदर की तरफ आया ऐसे। मैं पूरा नहीं फिल किया मैंने, ठीक है, मैं नी अंदर तक नहीं आ गया, मैंने बस क्या किया, थोड़ा अंदर आया, ये हिस्सा तो पूरा किया ही है मैंने, ठीक है। फोरहेड और बचता है, फोरहेड थोड़ा सा ही है वो और देख लो ताकि अपनी सेकेंड लेयर पूरी शेड हो जाए। तो फोरहेड अगर मैं एक्सप्लेन करूँ सिंपल सा, तो क्या है, ये एच, ये है फोर बी, धीरे धीरे आया टू बी, धीरे धीरे आया एच बी। तो अपन को पता चल गया कि टू बी है वो लगभग लगभग यहाँ पे होना चाहिए ऐसे, ठीक है। Two B dark to light ऐसे फेड होता हुआ आना चाहिए अपन का, ताकि फोर बी भी अपना डार्क टू लाइट ऐसे फेड होते हुए आता रहे। तो अपन वही चीज़ इस तरीके से करेंगे तो सब अपने अपने लेंथ के हिसाब से करो, कोई ज़रूरत नहीं है यहाँ से यहाँ पूरा एक बार में ले जाओ। तो मैं पहले जितना डार्क करना ही है उतना डार्क वाला पोर्शन धीरे धीरे करूँगा। देखो ये अपन ने हाईलाइट इतना छोड़ा था तो वो रहना ही चाहिए, ये हाईलाइट छोड़ा था रहना चाहिए, ये हाईलाइट जिसने नहीं छोड़ा था, जिसने पूरा भर दिया था, तो वो एक काम करना उतने एरिया में मत करना टू बी, उससे पहले ही ख़त्म कर देना ताकि एच बी वाला हिस्सा तुम्हारा हाईलाइट वाला हो जाए। तो धीरे धीरे ये मैं किया। अब देखो अब क्या है, अब मैं इस तरीके से लाया तो ये डार्क इतना पोर्शन था, अब डार्क टू लाइट वाला पोर्शन है। तो मैं इस तरीके से ओवल शेडिंग कर रहा हूँ। ये मैं ऐसे हॉरिजॉन्टल या वर्टिकल एक डायरेक्शन नहीं होता, ओवल्स बना रहा हूँ पास पास। तो अब क्या होगा, ये लाइट हुआ, थोड़ा और लाइट हुआ, थोड़ा और लाइट हुआ, और ये एच बी के ग्रेड का हो गया। ठीक है, सेम चीज़ यहाँ पे टू बी यहाँ तक है, अगर तुम ध्यान से देखो तो four B lightly two B, तो वही सेम चीज़ यहाँ होगी। इस तरीके से करो, ये डार्क टू लाइट लेते जा रहे हैं अपन, ये लाइट हुआ, ये लाइट हुआ, ये और लाइट हो गया, ये लाइट हुआ और लाइट हुआ, और ये एच बी के ग्रेड का हो गया। ठीक है, फिर ये हल्की हल्की अपन नहीं इसमें ड्रॉ नहीं कर रहा हूँ ये टेंशन लाइंस सर की, ये मैं हल्का हल्का शेड कर रहा हूँ। ठीक है, तो इस तरीके से अपनी जो फर्स्ट लेयर है चेहरे, मतलब सेकंड लेयर है टू बी वाली, वो शेड हो जाती है। तो इतना करो, blending stump लो, blending stump से अपन को थोड़े से ही एरिया करने से ये वाले, अब इसको कैसे करना है, blending stump ऐसे सर्कुलर चलाओ बस, यहाँ बस हो गया, यहाँ सर्कुलर चलाया हो गया। ये थोड़ा बीच में लाइट सा छूटेगा, डार्क टू लाइट आता हुआ बीच में। अपन ने ये जो कर्व्स बनाए थे इन पे भी ऐसे सर्कुलर चलाओ और हो गया। ये सर्कुलर चलाओ, जिसने लाइन बना ली हो वो लाइन पे ऐसे सर्कल्स में चलाओ थोड़ा। ठीक है, ये आगे का हिस्सा ये ऐसे सर्कुलर चलाओ। ठीक है, सेम चीज़ अपन लेफ्ट साइड करेंगे, ये सर्कुलर चलाया, टिप पे सर्कुलर चलाया, ये पीछे की तरफ से ऐसे सर्कुलर लेते हुए आए आगे ऐसे, फिर ये सर्कुलर चलाया अपन ने। ओके, तो ये अपने आईज हो जाता है। अब सेम चीज़ अपन को नोज़ पे भी करना है, लेकिन नोज़ पे पूरे में नहीं करेंगे और बहुत लाइटली करना है, क्योंकि अगर तुमने नोज़ की टिप डार्क कर दी और फिर ये जो स्टेम है ये लाइट रह जाएगी। तो तुम्हें क्या करना, सेम चीज़ ऐसे धीरे धीरे blending stump की मदद से यहाँ नोज़ पे करना है। ठीक है, जो अपन बीच में टिप पे आए इस पर थोड़े बड़े सर्कल्स बनेंगे क्योंकि इसमें ऊपर तक जाना है। नॉस्ट्रल पे आते थोड़े छोटे हो गए, देखो स्मजेस किसी के में नहीं आने चाहिए, आराम से करो, टाइम लेके करो, लेकिन स्मजेस नहीं आने चाहिए। ये हुआ। अब अपन बस नॉर्मली जैसे करते हैं, अपन ने brush लिया, आईज ब्लेंड करना चालू कर दी, ठीक है। तुम्हें पूरा brush इधर घिसने की ज़रूरत नहीं है, थोड़ा तीन चार बार यहाँ करो ताकि ये हिस्सा स्मूथ हो जाए। ये ऊपर वाला हिस्सा अपन ने ब्लेंड किया, नीचे तीन चार बार किया ताकि ये स्मूथ हो जाए। तो अपना आईज़ वाला पोर्शन ऐसे होता है। यहाँ ऐसे सर्कुलर चलाओ, बहुत ज़्यादा मत करना, पता चला इधर फोरहेड में जो हाईलाइट छोड़ा वहाँ आ जाए पूरा भर भर के, लेकिन हल्का हल्का करो यहाँ ऐसे आराम आराम से यहाँ किया से। अब यहाँ पे किया अपन ने, चीक से लेते हुए आओ नोज़ पे। फर्स्ट लेयर जैसी ब्लेंडिंग है, ठीक है। यहाँ ऐसे वर्टिकली करते हुए आ रहे हैं, अंदर की तरफ लाए थोड़ा, ठीक है। पूरा एकदम अंदर नहीं कर देंगे, धीरे धीरे अंदर की तरफ लाए। सेम चीज़ यहाँ से करा अपन ने, धीरे धीरे। देखो स्मूथ होना चाहिए, बस एक बात ध्यान रखना, एंड ऑफ the day तुम्हारे sketch में जो शेडिंग का और ब्लेंडिंग करी है तुमने वो स्मूथ दिखनी चाहिए। ये हुआ अपना। अब ये मूछों के ऊपर वाला पोर्शन और नोज़ के बीच वाला पोर्शन जो रहता ना, इस पे से सर्कुलर चला लो brush, ठीक है। ये स्मूथ हुआ। सेम चीज़ यहाँ पे, ओके। ये अपना आईज नोज वाला पोर्शन ब्लेंड हो जाता है, ठीक है। अब आता है चीक्स वाला। तो चीक्स वाले पे मैंने क्या बोला, ये बॉर्डर बॉर्डर पे ऐसे सर्कुलर चलाओ, अंदर का बाहर का बाद में, लेकिन ये वाला जो पोर्शन है ना इस पे ऐसे सर्कुलर चलाओ। तो उससे क्या होगा, ये वाला नीचे वाला जो डार्क वाला हिस्सा है टू बी वाला, वो भी ब्लेंड होगा, और उसके साथ जो डार्क टू लाइट अपन को टोन चाहिए वो भी आएगी, लेकिन इसमें थोड़ा टाइम लगेगा, ठीक है। तो इसे स्मूथली करते जाओ, दोनों साइड सेम तरीके से करना है अपन को, ठीक है। तो इस तरीके से स्मूथली अपन ने चीक्स वाले पोर्शन कर लिए। एक बात ध्यान रखना, अगर तुम्हें लग रहा है कि रफ हो रहा है तो तुम काम क्या कर सकते हो, सिंपल सा, तो अपनी एच बी पेंसिल ली, एच बी को ऐसे हल्का हल्का ऊपर की तरफ शेड करने लगा जहाँ तुम्हें लग रहा है कि एकदम लाइन सी आ रही, तो तुम्हें क्या होगा, डार्क टू लाइट के बीच में थोड़ा और ग्रेफाइट मिल गया। अब तुम उस ग्रेफाइट को डार्क टू लाइट के बीच में ट्रांजिशन के लिए आराम से यूज़ कर सकते हो, ठीक है। बहुत ज़्यादा भी ऐसे ब्लेंड मत करना कि पता चला तुम्हें चीक्स में जहाँ तुम्हें हाईलाइट चाहिए वहाँ स्मजेज आ जाएँ। ये लिप्स के नीचे वाला पोर्शन जो रहता है, यहाँ ऐसे सर्कुलर चला लो, ठीक है। तो ये नीचे वाला पोर्शन ब्लेंड होता है ऐसे। ईयर्स और फोरहेड भी फर्स्ट लेयर जैसे होंगे, बस स्मूथली करना है, धीरे धीरे करते जाओ। अच्छा, फोरहेड पे जैसे यहाँ आते तो ये बॉड जहाँ अपने हाईलाइट के आसपास है, जैसे ये आता है, तो यहाँ पे हल्का हल्का छोटे छोटे सर्कल्स में करो ताकि एकदम जो डार्क टू लाइट अपन को चाहिए एकदम से लाइन नहीं दिखनी चाहिए, बस फ़र्क इतना है। जैसे ये हाईलाइट अच्छे दिख रहा है, यहाँ पे भी सेम तुम्हें, जैसे इसके इसके आसपास थोड़े थोड़े कर लो, यहाँ यहाँ कराओ, ठीक है। तो इसी तरीके से पूरे चेहरे में स्मूथली तुम्हारा brush चलना चाहिए। और ये तुम्हारी सेकेंड लेयर भी है, ब्लेंड हो जाती है, ठीक है। तो आज के लिए इतना काफ़ी है, बाकी अपन नेक्स्ट टाइम करेंगे। करनी है तो ज़रा फोर बी के लिए देखो कहाँ कहाँ करनी है, ठीक है। ये यहाँ यहाँ फोर बी है, लेकिन फोर बी यहाँ रहेगा, यहाँ से यहाँ डार्क टू लाइट आ रहा है, देख रहे हो, ये डार्क टू लाइट आता हुआ है। ये अपना फोर बी बस। लेकिन फोर बी को ऐसा नहीं करना कि बहुत ज़्यादा डिफरेंस आ जाए इसमें और इसमें। देखो एकदम ऐसा नहीं है कि एकदम कहते हैं डार्क बहुत ज़्यादा और ये लाइट बहुत ज़्यादा, वो नहीं होगा। तो पहले देख लो हल्का सा क्या करना है अपन को, ये आउटलाइन, ठीक है। ये हिस्सा जो था ये बनाया ना मैं कर्व, मैंने ये ये तुम लोग को करना है, लेकिन तुम गलती क्या करोगे, इसे ड्रॉ कर दोगे, जबकि करना क्या है, इसे शेड करना है, ऐसे ये हिस्सा ऐसे धीरे धीरे शेड करना है। तो ऊपर से नीचे तक जितना ये आईब्रो वाला हिस्सा है, जैसे ये है ना आईब्रो का इतना हिस्सा, ये तुम फोर बी से कर लो, आईब्रो के जो टिप आ रही है ना पीछे, उसके ऊपर तक पूरा ऐसे शेड कर लो, ठीक है, आराम आराम से, स्मूथ शेडिंग होनी चाहिए, ठीक है। ये हुआ। अब अपन को क्या दिख रहा है, यहाँ से डार्क टू लाइट आता हुआ, तो हल्का सा ये कर्व है, ये जो कर्व दिख रहा है ना अपन को पहले से थोड़े शेप बनाने होते हैं कि जिस शेप में ये हो रहा है काम। ये हुआ। अभी डार्क टू लाइट आते हुए यहाँ दिख रहा है, तो डार्क टू लाइट होना चालू होगा। तो ये डार्क है, ये थोड़ा लाइट हुआ, ठीक है, थोड़ा और लाइट हुआ, ये थोड़ा और लाइट हुआ, और ये धीरे धीरे आगे जाते जाते बस हो गया ऐसे। थोड़ा थोड़ा ये ऊपर ऊपर देख सकते हो बालों वाले एरिया में, यहाँ यहाँ भी है, ठीक है। इस तरीके से क्या हुआ, ये अपन ने डार्क टू लाइट जो चाहिए था, अब एकदम ये नहीं करना यहाँ से लेके यहाँ तक पूरे ही डार्क कर दिया, फिर बाद में प्रॉब्लम होगी क्योंकि 3rd layer है ये, इसे इरेज नहीं कर सकते हो तुम कि सोचो मैं फोर हेड इरेज करके दोबारा कर दूँ, वो नहीं होगा। तुमने कर दिया मतलब कर दिया, फिर गड़बड़ आ जाएगा। इस वाले part में आऊँ, एक साथ दोनों बता रहा हूँ क्योंकि दोनों सिमिलर ही हैं। अपना ये वाला part था तो इसे मैं हल्का हल्का शेड कर रहा हूँ क्योंकि इरेज हो गया था, मतलब इरेज करा, ब्लेंड हो गया था ये पूरा, तो यहाँ आते आते इधर पे एंड हो रहा है ये, ठीक है। तो इसके पूरा जो राइट साइड का एरिया है वो मैं अच्छे तरीके से शेड करूँगा, ठीक है। तो ये हिस्सा मैंने शेड कर दिया। अब यहाँ पे देखो एकदम से नहीं करेंगे, यहाँ ऐसे डार्क टू लाइट। अब यहाँ आगे की तरफ लाइट लाइट करना चालू करो थोड़ा, ये थोड़ा थोड़ा आगे लाइट जाना चालू हुआ बस। एक बात ध्यान रखना, ये जो हिस्सा किया है मैंने ये तुम्हें भी आराम से करना है, कोई जल्दी नहीं है। इसे शेड स्मूथली करना ताकि ब्लेंड भी स्मूथली हो जाओ, बहुत ज़्यादा डार्क नहीं करना। देखो ऐसे बहुत डिफरेंस नहीं आ रहा कि ये लाइट है ये बहुत ज़्यादा डार्क है, ठीक है। तो इतना करना है। ब्लेंड करना है तो नॉर्मली brush से करेंगे अपन, ठीक है। तुम चाहो कॉटन से कर सकते हो, कोई परेशानी नहीं है अगर तुम्हें brush से नहीं हो रहा, नॉर्मली इसे करो, ठीक है। अब ऐसे नहीं करना कि एकदम अंदर ही अंदर कर रहा है, थोड़ा थोड़ा बॉर्डर पे भी सर्कुलर चलाओ हल्का सा, तो उससे क्या होगा, ऐसे डार्क टू एकदम नहीं होगा कि यहाँ लाइन सी बन गई है। वो जो अपन ने ये शेड किया था ये तो दिखेगा ही, लेकिन इतना ज़्यादा नहीं उभर के आएगा कि एकदम तुमने ड्रॉ करा हुआ दिख रहा है, ठीक है। और फिर ऊपर ये सर्कुलर चलाते चलाते लेफ्ट टू राइट आएंगे अपन, ताकि ये डार्क टू लाइट आराम से ब्लेंड हो।
ठीक है, brush ज़रूरी नहीं है कि एक ही डायरेक्शन में चलाओ, तुम्हें बस ब्लेंड करना है। आराम से एक डायरेक्शन में भी चला सकते हो अगर तुम्हें बेसिकली पूरा उसी टाइम में शेड देना है कि पूरे ऊपर से नीचे कर्व कर रहे हैं, वरना बेस्ट रहता है सर्कुलर चलाओ, हर जगह हर डायरेक्शन में फैलता है शेड। ये हुआ। फिर इसके बाद ये धीरे धीरे ऐसे आउटलाइन कर ब्लेंड करते हुए आया मैं, ठीक है, ये किया। फिर ऐसे धीरे धीरे कर्व करते करते मैं लेफ्ट साइड बढ़ा, तो उससे क्या होगा, डार्क टू लाइट होता हुआ आ रहा है ये। थोड़ा ये चीक्स वाले पोर्शन पे भी कर दिया यहाँ पे, थोड़ा यहाँ पे, और ये मेरा फेस पे जो फोर बी की लेयर का जितना मुझे काम था वो मेरा हो जाता है। करो इतना। तो ear का शेप देखो अगर ध्यान से, तो पहले तो एक कवरिंग आ रही है, जैसे ear का शेप ये है तो इसी के जैसे शेप का ये हल्का हल्का शेड करना है, ठीक है, कोई ड्रॉ नहीं करेगा ये। जैसे ये ear का शेप जा रहा है ना, सेम उसी शेप में ये यहाँ आके देख सकते हो ना, ये यहाँ से ऐसे जा रहा है, तो ये यहाँ आ गया। ये हल्का हल्का मैं शेड कर रहा हूँ, ठीक है। फिर ये ऊपर से कर्व होके यहाँ आ गया। फिर अंदर ये देखो एक कर्व सा जा रहा है, ये ये ऐसे कर्व होते हुए यहाँ ज्वाइन होता है, ठीक है। तो ये अपन के अंदर की हल्का सा एक शेप बना देते हैं अपन। अब अपन को क्या करना है, अब लेना है two B pencil. Two B ले लो, एक काम करो डायरेक्ट फोर बी ले लो, इसके बाद डायरेक्ट फोर बी लो। फोर बी पेंसिल लिए, फोर बी है ये, अंदर जो मैंने बनाया ये एच बी से था, ये फोर बी है अभी मेरे हाथ में, ठीक है। अपने हाथ के नीचे कुछ रख लेना अगर sketch में मतलब ऐसे ब्लेंड क्या कहते हैं, तो मैं हाथ में ग्रेफाइट नहीं लगना चाहिए। ये हल्का मैं आउटलाइन ड्रॉ नहीं कर रहा, मैं आउटलाइन शेड कर रहा हूँ अंदर अंदर की तरफ। ये आउटलाइन शेड हो रही है अंदर की तरफ, जैसे ये है आउटलाइन मान लो, तो मैं ऐसे शेड करते करते हल्का हल्का अंदर ला रहा हूँ, ऐसे धीरे धीरे, बहुत अंदर नहीं ला रहा है क्योंकि फिर वो ब्लेंडिंग के लिए जगह नहीं बचेगी। तो हल्का हल्का ये शेड है, कर्व करते करते हल्का अंदर ला रहा, ये थोड़ा थोड़ा अंदर लाता जा रहा मैं, ये धीरे धीरे यहाँ शेड किया, हल्का हल्का अंदर आता जा रहा। सेम चीज़ यहाँ होगी इस वाले कर्व के साथ। तो ये क्या हो रहा है, धीरे धीरे ये अंदर की तरफ आता जा रहा है। इसमें देखो ऊपर ऊपर का हिस्सा शेडेड है, तो मैंने फोर बी से बहुत लाइटली, फोर बी को लाइटली यूज़ करना है, इसमें शेड किया। ये वाला हिस्सा पूरा हाईलाइट में जा रहा है अपना, तो उतना छोड़ दो। तो ये एक बेस टाइप बन जाता है अपना ear का। तो अब अपन को बहुत कुछ नहीं करना, अपन को blending stump लेना है अपना, पतला वाला ले लो एक, और अपन इसे ब्लेंड कर लेंगे। तो अपना blending stump ये रहा।
तो देखो अब कैसे करना है। तो ब्लेंड करते करते ऐसा नहीं कि बाहर फैला दिया, यहाँ से चालू करो बॉर्डर से अंदर की तरफ लाओ, बॉर्डर से चालू करो अंदर की तरफ, ऐसे पूरा नहीं करना, थोड़ा थोड़ा हाईलाइट जहाँ दिख रहा है ऐसे यहाँ छोड़ा है, नहीं भी छोड़ो तो बाद में अपन Eraser से कर लेंगे। मेन है स्मूथ ब्लेंडिंग, धीरे धीरे कर्व करते करते अंदर की तरफ ले आए, ये डार्क टू लाइट अंदर, ये डार्क टू लाइट अंदर की तरफ, ठीक है। ये वाला है तो इसे ब्लेंड किया, इसके ऊपर के हिस्से को किया, नीचे वाले हिस्से को किया, तो ये अपना हो जाता है, ठीक है। थोड़ा बचता है अब अपन को थोड़ा सा डेप्थ और चाहिए, डेप्थ की कमी है, ठीक है। तो ये सिक्स बी पेंसिल है, कौन सी है, सिक्स बी पेंसिल। तो ये हल्की हल्की ये आउटलाइन यहाँ पे आई, थोड़ा थोड़ा ऊपर की तरफ, मतलब आउटलाइन की तरफ जो है ना, ये हल्का हल्का शेड कर रहा हूँ ये मैं बस, ये हल्का हल्का, जैसे मैंने फोर बी से किया ना, सिक्स बी से कर रहा हूँ हल्का हल्का वैसे ही, ये यहाँ शेड किया, ठीक है, थोड़ा बहुत नीचे किया। अब उसी तरीके से जैसे मैंने फोर बी ब्लेंड करी थी blending stump से, सेम उसी तरीके से मैं सिक्स बी ब्लेंड कर दूंगा। तो ये क्या हुआ, अपना एरिया ब्लेंड हो गया। अब क्या करना है अपन को, ज़रा ध्यान देना, जिनके पास mono zero eraser नहीं है वो अपनी नॉर्मल Eraser यूज़ करें। अपन को हाईलाइट है, हाईलाइट कहाँ कहाँ है, यहाँ यहाँ है। बहुत ज़्यादा डार्क मत कर देना। देखो जिसको अगर लग रहा हो कि फोर बी से ही काफ़ी डार्क हो गया, वो फोर बी पे ही रुक जाना, सिक्स बी करने की ज़रूरत नहीं है तुम्हें, ठीक है। यहाँ किया, ऐसे ऐसे हल्का हल्का हटा रहा हूँ ये मैं, बहुत ज़्यादा नहीं हटाया। इसके बाद मैंने क्या किया, brush लूँगा और मैं brush को ऐसे सर्कुलर चलाने लगूँगा, क्योंकि बाहर बैकग्राउंड में कोई ज़रूरत नहीं है, बाहर बैकग्राउंड में फैलने दो, ठीक है। इस तरीके से अपन ने ear कर लिया। ये ear क्यों किया अपन ने इतना डार्क, क्योंकि ये इस तरफ ज़्यादा डार्क पार्ट है, लेफ्ट राइट साइड वाला उतना डार्क नहीं आएगा क्योंकि राइट साइड की तरफ लाइट है, ठीक है। तो इस तरीके से अपना लेफ्ट साइड वाला ear बन जाता है। तो इतना बना लो। राइट ear के लिए अपन एच बी पेंसिल से स्टार्ट करते हैं। तो ये अपना नॉर्मल जो आउटर शेप है वो तो है। अब ये वाला शेप जो है यहाँ से चालू हो रहा है, ऊपर आता है और ये कर्व होके यहाँ पे ये जो पॉइंटेड सा पार्ट दिख रहा है ना, ये यहाँ आके ज्वाइन होता है ऐसे, ठीक है। इसे ड्रॉ नहीं करो, इसे ऐसे शेड करते करते लाओ ऐसे धीरे धीरे। फिर आता है ये कर्व वाला पार्ट, तो यहाँ से चालू हो रहा। तो मेरी पेंसिल देखो, मैं उस जगह ड्रॉ करना होता तो मैं ऐसे एक बार में ले आता, लेकिन मैं कर क्या रहा हूँ, इस तरीके से धीरे धीरे उसको थोड़ा मोटा मोटा शेड कर रहा हूँ। यहाँ धीरे से कर्व आया, फिर एक और कर्व, और ऐसे धीरे धीरे शेड होते होते ऐसे ये शेड हो रहा है, ठीक है, धीरे। अब यहाँ पे तो यहाँ उल्टा सीधा मत करना कि ये वाला पोर्शन एकदम नीचे से चालू कर रहा हो, ये ear के टिप रहते हैं, ये नहीं, यहाँ पे जो ear ड्रम रहता है इस part में रहता है। तो यहाँ से देखो शेड होते हुए ऊपर की तरफ गायब हो रहा है, तो अपन भी वही करेंगे, शेड होते होते ऊपर की तरफ गायब, इस तरीके से ये स्ट्रेट लाइन। फिर यहाँ से एक और जा रहा है ऐसे शेड होते होते, तो ऐसे ही होना चाहिए अपना भी, ठीक है। तो ये अपना बेस हो जाता है, लेकिन अपन को और भी जगह दिख रहा है, जैसे यहाँ शेड दिख रहा है अपन को, ear की आउटलाइन ये रही अपनी, यहाँ हल्का हल्का शेड दिख रहा है तो यहाँ मैंने हल्का हल्का शेड किया, ठीक है। तो ये अपना जो एक हाईलाइट चाहिए, हाईलाइट करेगा, आउटलाइन टाइप चाहिए होता है ना वो। अब देखो ब्लेंड शेड भरना कहाँ है, यहाँ पे भरा, ये पूरे एरिया में धीरे धीरे भरते गए। देखो ऊपर वाला पूरा part है, इसे अपन ने आराम से शेड कर दिया। फिर ये अंदर वाला आता है, तो इससे क्या होगा, मैंने क्या बोला था, डार्क टू लाइट आना चाहिए, मतलब ऐसे अंदर, बाहर डार्क, अंदर आते आते लाइट, ये डार्क, अंदर आते आते लाइट। अपन टू बी क्यों नहीं कर रहे, क्योंकि अपन ने already H B two B की एक लेयर बना दी थी इसमें, ठीक है। अगर अपन एकदम बिगिनिंग से करते तो अपन को ज़रूरत पड़ती, लेकिन अपन ने क्या किया था, एच बी टू बी की लेयर साथ साथ चेहरे के कर दी थी, तो इसकी एक आउटलाइन टाइप शेड कर दी अपन ने। यहाँ यहाँ पे भी एक एरिया है, ये शेड करो हल्का सा, ठीक है। यहाँ इसकी भी थोड़ी थोड़ी बॉर्डर ऐसे शेड करो और ये अपना हो जाता है, ठीक है। बहुत ज़्यादा करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि अपन को मेनली फोर बी का काम है इसमें। तो हल्का हल्का ब्लेंड किया ये अपन ने, ये जो अपन ने ड्रॉ करे ना अंदर शेड करे ये वाले part, जैसे कैसे कर्व करते करते थोड़ा अंदर ले आए, इसको कर्व करते करते थोड़ा अंदर, कर्व करते करते थोड़ा अंदर, इस तरीके से किया अपन ने। ये भी ऐसे कर्व करते करते आया, ठीक है। तो ये हल्का हल्का एक अपन को आइडिया लग गया कि अब अपन को कहाँ कैसे शेड करना है, ठीक है। तो ये अब अपना फोर बी का काम चालू होगा। तो फोर बी देखो, ये जो आउटलाइन आ रही है इसे मैं शेड कर रहा हूँ, ये धीरे धीरे शेड किया मैंने, ये हो गया, ठीक है। फिर इसके ऊपर वाले part में हल्का हल्का शेड किया। अब ये वाला जो part दिख रहा है ये कैसा है, ये भी डार्क है, लेकिन एक बार में पूरा नहीं करना। ये ऐसे कर्व किया, कर्व शेड करते करते अंदर लाइट आ गया। ये वाला कर्व है, इसे कर्व करते करते अंदर की तरफ लाइट आ गया। ये वाला कर्व धीरे धीरे अंदर करते करते लाइट हो गया, ठीक है। अब ये अपन को बीच में एक डार्क पोर्शन दिख रहा है, तो फोर बी पे थोड़ा प्रेशर डाला और ये हिस्सा अपन ने थोड़ा सा डार्क किया, थोड़ा सा, बहुत ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा डार्क किया, ठीक है।
हाँ जी, थोड़ा सा डार्क किया ये वाला पोर्शन अपन ने, बहुत ज़्यादा नहीं करना। ये हल्का हल्का बॉर्डर भी करी अपन ने डार्क, थोड़ी सी बस, बहुत ज़्यादा नहीं। फिर ये नीचे वाला पोर्शन आता है यहाँ पे, ये वाला ना, इसे ध्यान से करना है, इसे रफ मत कर देना, ऐसे आउट ऑफ नोवेयर है ये एकदम, लेकिन अच्छे से होना चाहिए। अब ये बॉर्डर पे किया, बॉर्डर से डार्क टू लाइट अंदर जाना है। लेफ्ट वाले में जो गलती करे हो अगर कि एकदम डार्क सी आउटलाइन बना के छोड़ दी, तो वो नहीं करना है, इसे डार्क टू लाइट अंदर की तरफ जाना चाहिए, ब्लेंडिंग में आसानी। अब ये वाला पार्ट है, ये थोड़ा सा एकदम जो वी शेप जो दिख रहा है ना, ये वाला, ये थोड़ा सा डार्क होगा और ऐसे ऊपर जाते जाते कर्व होएगा ये, तो कर्व डार्क टू लाइट जाएगा ऊपर। ये ये थोड़ा सा डार्क है, ये ये डार्क टू लाइट जाएगा अपना ऊपर, ठीक है। हल्का हल्का ये यहाँ शेड होगा बस। तो इतना किया अपन ने। इतना करने के बाद अपन इसे ब्लेंड करेंगे। तो ब्लेंड करने के लिए क्या है, blending stump लो अपना, ये नॉर्मल जो कर्व है, ये कर्व करते करते डार्क टू लाइट अंदर की तरफ आया, ये डार्क टू लाइट अंदर की तरफ आया, ये डार्क टू लाइट अंदर की तरफ आया। हल्का हल्का देख सकते हो यहाँ यहाँ लाइट छोड़ा है क्योंकि रेफरेंस में भी है। यहाँ डार्क डार्क है, ये ऊपर ऊपर शेड किया अपन ने, यहाँ शेड किया था तो इधर पे ब्लेंड किया, सर्कुलर चलाओ, ठीक है। ऐसे कर्व करते करते धीरे धीरे ऊपर आएगा। हल्का हल्का हाईलाइट यहाँ छूटा हुआ है तो मैंने भी यहाँ पे छोड़ दिया ऐसे, ठीक है। तो ये अपना हो जाता है। ये ऊपर ऊपर भी कर लेना, ठीक है। तो ये ear अपना हो जाता है। थोड़ी सी आउटलाइन दे दो, जो अगर तुम्हारी आउटलाइन ब्लर हो गई हो, ठीक है पूरी, तो आउटलाइन हल्के से Mechanical pencil से दे दो अपनी, ठीक है। थोड़ी थोड़ी यहाँ पे ये वी शेप की, ओके, और ये अपना ear हो जाता है, ठीक है। इसके बाद एक छोटा सा काम करना है, देखो
सर।
बहुत ज़्यादा डार्क मत करना, तुम गलती करोगे, मैं तो बता रहा हूँ, आउटलाइन तुम्हारी डार्क हो जाएगी। ये आउटलाइन तुम्हारी डार्क नहीं दिख रही तुम्हें, बिल्कुल नहीं दिख रही तुम्हें, बस नॉस्ट्रल का ये जो कर्व है ये हल्का सा डार्क है, ठीक है, तुम्हारा थोड़ा हल्का हल्का ये लेफ्ट साइड, तुम्हें बहुत ज़्यादा पूरे में नहीं करना। तुम्हें क्या करना है, हल्का हल्का blending stump भी यूज़ नहीं होगा तुम्हारा, एक बार ध्यान रखना। तुमने कर दिया पेंसिल से, हो गया तुम्हारा। ये आराम से यहाँ किया, फिर ये जो कर्व आया ये आराम से किया, बहुत ज़्यादा डार्क नहीं कर रहा हूँ मैं। ये नीचे नीचे कर्व आया आराम आराम से, ये यहाँ पे आया, ठीक है, और ये हो गया। अब देखो, मान लो तुमने गलती से अगर कर दिया बहुत डार्क, एक मिनट रुको, बहुत डार्क कर दिया, तो तुम वहाँ blending stump से कुछ नहीं कर सकते। blending stump से तुम बस एक ही चीज़ कर सकते हो, जैसे मान लो तुमने कर दिया, लेट से तुमने नॉस्ट्रिल पे कर दिया, तो तुम एक काम कर सकते हो, उस पर हल्का हल्का करते करते उसे थोड़ा बाहर ले जाओ, ठीक है। ये तो नीचे मूंछों की तरफ आ जाएगा तो उसका कुछ नहीं होगा, इसे धीरे धीरे करते करते बाहर की तरफ ले जाओ, तो उससे तुम्हारा नॉस्ट्रिल बहुत ज़्यादा डार्क नहीं होगा, ठीक है। हल्का हल्का ब्लेंड हो जाएगा ये। और वैसे भी नॉस brush अपना इतना चलेगा ही अभी थोड़ा सा इतना, तो ये अपना हो गया, तो नोज़ भी अपनी बढ़िया हो जाती है। लिप्स देखो, ठीक है, लिप्स में अपन को क्या करना, एच बी पेंसिल ली, ठीक है। अपर लिप में कैसे टेक्सचर रहता, इस तरीके का, तो इसी तरीके से टेक्सचर कर धीरे धीरे करते करते अपर लिप अपन ने शेड किया, ठीक है। अब लोअर लिप ज़रा ध्यान देना, लोअर लिप में क्या है, ये नीचे है, ये बीच में थोड़े थोड़े हाईलाइट यहाँ पे है, तो तुम्हें क्या करना, यहाँ से लाए और यहाँ छोड़ दिया अपन ने, यहाँ से लाए, तो शेप देखो ज़रा, ठीक है, इस तरीके से ट्रायंगल शेप में, तो हल्का हल्का तुम्हारा इस तरीके से होगा, ठीक है। थोड़ा थोड़ा बॉर्डर पे तो बनते ही है इस तरीके से, ओके। तो ये अपन ने हल्का हल्का किया, अभी तुम्हें नहीं दिख रहा होगा हो सकता कैमरे पे। फिर अपन ने क्या किया, brush लिया और brush से ब्लेंड कर दिया, ठीक है। लोअर लिप पे आराम से brush चलाना, तो ये बेस लेयर होती है लिप्स पे। इसके बाद क्या किया अपन ने, डायरेक्टली फोर बी पेंसिल अपनी, तो अपर लेयर में, अपर लिप्स में देखो थोड़ा सा फोर बी बस यहाँ नहीं है, थोड़ा सा हाईलाइट यहाँ पे है बस, वरना ये डार्क है, ये डार्क है। तो अपन वही करेंगे, अपन ने पहले जो बॉर्डर है, जैसे ये ऊपर वाला कर्व है, ये किया डार्क, ऐसे पूरी जो बॉर्डर है ना हल्का हल्का शेड कर रहा हूँ, गलती मत करना कि तुम ड्रॉ कर दो इसे एकदम मोटी सी, ये शेड कर रहा हूँ ये मैं, ये मैंने यहाँ शेड किया, ठीक है। फिर ये नीचे जो कर्व आ रहा हल्का सा यहाँ शेड किया, ठीक है। तो मेनली अपना पूरा हिस्सा हो ही जाता है ऐसे। तो यहाँ पे देखो, जैसे लोअर में नीचे की तरफ कर्व जा रहा, ऊपर में भी एक कर्व आ रहा है, ये थोड़ा टेढ़ा जा रहा है ये ऐसे, तो ये शेड कर रहा हूँ, ये पूरा हिस्सा ऐसे शेड होगा यहाँ पे, ठीक है। ये हल्का हल्का यहाँ पे शेड होगा, लेकिन लाइटली लाइटली, ये हिस्सा छोड़ना है अपन को हाईलाइट के लिए। सेम चीज़ लोअर लिप में होगी, लोअर लिप में भी थोड़ा बॉर्डर बॉर्डर, लेकिन लोअर लिप में क्या है, लाइट होगा, फोर भी ऊपर डार्क है, नीचे लाइट है, तो यहाँ यहाँ शेड हुआ अपन का, ठीक है। फिर लोअर लिप में यहाँ यहाँ शेड हुआ अपना।
ठीक है। अब अपन ने लिया अपना blending stump, ठीक है, या तो ये वाला यूज़ करो या इससे पतला वाला यूज़ करो, तुम्हारे तुम्हारे यूजेज पे डिपेंड करता, बस गंदा तरीके से नहीं होना चाहिए। blending stump को थोड़ा साफ कर लो, ठीक है। अब सर्कुलर चलाओ यहाँ यहाँ पे, उससे क्या होगा, बॉर्डर बॉर्डर पे आराम से ब्लेंड होगा ये। अपना brush धीरे धीरे यहाँ सर्कुलर चलाओ, ठीक है, यहाँ पे चलाओ आराम आराम से, तो तुम्हारी पूरा हिस्सा ऐसे डार्क हो जाएगा, ठीक है। हल्का हल्का हाईलाइट देखो यहाँ दिख रहा है अपन को। सेम चीज़ अपन को यहाँ करनी, यहाँ बॉर्डर बॉर्डर पे धीरे धीरे चलाओ, ओके। ये लेफ्ट से राइट आते हुए धीरे धीरे चलाया और यहाँ पे इस तरीके से अपने लिप्स की शेडिंग होती है। अब अपन को क्या करना, Mechanical pencil लो, नहीं फोर बी पेंसिल लो, फोर बी अपन ने लाइट यूज़ करी थी अभी तक, अब थोड़ी डार्क यूज़ करनी है। किस लिए करनी है, बीच में जो कर्व जा रहा है इस तरीके से इसे डार्क करने, बहुत ज़्यादा मत करना, हल्का सा किया अपन ने और ये अपना हो गया, ठीक है। Mechanical pencil से एक काम और है, हल्का हल्का, बहुत हल्का, ठीक है, ऐसे नहीं कि डार्क कर्व्स लगाने लगो, अपन जो टेक्सचर लगाते थे हल्के हल्के टेक्सचर, ये तुम्हें कैमरे में नहीं दिख रहे होंगे लेकिन तुम पेंसिल का मूवमेंट देखो मेरे, ठीक है। हल्के हल्के अपन को ये कर्व करने हैं, थोड़े थोड़े लोअर लिप पे भी आएंगे इस तरीके से, बहुत पास पास करने की ज़रूरत नहीं है, हल्के हल्के, ठीक है। सेम चीज़ यहाँ आएगा। फिर Mechanical pencil से थोड़ा थोड़ा ऊपर शेड करते करते आउटलाइन जो ब्लेंड हो चुकी है उसे रीडिफाइन कर लो। सेम चीज़ नीचे की तरफ आउटलाइन, बहुत आराम आना, आउटलाइन ऐसे डार्क नहीं चाहिए मुझे, ठीक है। तो इस तरीके से अपने लिप्स हो जाते हैं, ओके। तो आज के लिए इतना काफ़ी है, बाकी अपन नेक्स्ट क्लास में करेंगे।